हेलो बच्चों, तो कैसे हो आप सब? और उम्मीद है कि बहुत अच्छे होंगे। जैसा कि ICSE ने सेमेस्टर टू का question paper, sample question paper छोड़ा हुआ है और मेरे पास इस वक्त वही है और जिसको खोल के मैं बैठा हुआ हूँ। ज़रा सा देख लेते हैं क्या है जल्दी से। यहाँ पे सबको पता है, आप लोग सब लगभग लगभग सभी बच्चे देख लिए होंगे। मैक्सिमम मार्क्स है फोर्टी, टाइम अलाउड आपको किया गया है वन एंड हाफ आवर, यानी कि डेढ़ घंटे का। और यहाँ पे बोला गया है answer to this paper must be written on the paper provided separately, आपको लिखना होगा। सो, याद रखिए, you will not be allowed to written during the first ten minutes, क्योंकि ये दस मिनट आपके पढ़ने के लिए हैं। सो, इस चीज़ को याद रखिए कि शुरुआत के दस मिनट आपको लिखना मना है, केवल ताड़िए। <clears throat> और देखिए नाउ जिस क्वेश्चंस का सबको बहुत बेसब्री से इंतज़ार था सैंपल का, हालाँकि बदलाव कुछ नहीं हुआ है, देखा जाए तो बदलाव कुछ नहीं हुआ है, ठीक है। है क्या, बस थोड़ा बहुत उन्नीस बीस। चलिए देखते हैं। सेक्शन ए सेक्शन बी दो तरह का है। यहाँ पे बोला गया attempt all questions from section A and section any three questions from the section B. A section compulsory है, जैसा आपका पेपर हर बार रहता है, लास्ट टेन ईयर्स में जैसा रहा है। और सेक्शन बी से आपको क्या करना है, कोई तीन अटैम्प्ट करना है। तो देख लो जल्दी से फटाफट। क्वेश्चन नंबर वन आपसे कहा गया द पॉइंट इतना is invariant under the reflection in, किस सेक्शन में या कहाँ उसका रिफ्लेक्शन करे कि वो पॉइंट चेंज ना हो, ये याद रखिएगा, पॉइंट चेंज ना हो रिफ्लेक्शन का है, जो कि हम लोग शुरू करेंगे अपना अगला टॉपिक। इसके बाद देखो ये जो टू नंबर क्वेश्चन है, ये सर्कल से बहुत आसान है, जब सर्कल शुरू किया जाएगा तब बताया जाएगा। सर्कल से बहुत आसान है, प्रूफ करने के क्वेश्चन वैसे ही नहीं रहते ना के बराबर क्वेश्चन रहते हैं, find the value, value find करने के क्वेश्चन रहते हैं। थर्ड नंबर क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन बहुत आसान है मेंसुरेशन का, ये सारे एक नंबर के क्वेश्चन है। फोर नंबर में भी आपसे कहा गया है, तीन पॉइंट दिया गया, then the coordinate of its centroid, centroid का कोऑर्डिनेट निकालना आप लोग कर चुके हो, बहुत आसान है। पांचवा नंबर जो आपके पास में है ये भी आई थिंक मे बी एक नंबर का है, क्योंकि ये पूरा सेक्शन दस नंबर का था। यहाँ ये आइडेंटिटीज का क्वेश्चन है, ये भी बहुत आसान है। सिक्स नंबर भी बहुत आसान क्वेश्चन है, ये आप देख लो, एक एक नंबर के क्वेश्चन है। सेवन नंबर भी बहुत आसान है, लाइन्स दी हुई हैं और यहाँ पे बोला गया पैरेलल है तो आपको वैल्यू निकालना है एक, सो सिंपल, ये तो ऐसे ही बन जाएगा चुटकी में। एट नंबर बहुत आसान है, नाइन भी बहुत आसान है, टेन भी बहुत आसान है। ये था एक एक नंबर का क्वेश्चन जो कि क्या है, बहुत ईजी है, यहाँ तक किसी को कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। सारा अटैम्प्ट करना था, आप एक बार देख लो फटाफट जल्दी से, जो पूरा बोला गया है। Choose the correct answer to question from the given option, do not copy the question, question copy नहीं करना, write the correct answer only, आपको आंसर केवल क्या करना है लिखना। और ये दस नंबर का था। क्वेश्चन वन में दस क्वेश्चन दस नंबर के हैं और याद रखिएगा इनको आपको बना के दिखाना, आप डायरेक्टली नहीं टिक करके आओगे, ठीक है। जिस क्वेश्चन का स्टेप होगा आप उस स्टेप को लिख के आओगे, इसके बारे में प्रॉपर और भी बात करेंगे बाद में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं सेक्शन बी की तरफ। सेक्शन बी में क्या है, देखो यहाँ पे attempt any three questions from this section, इस सेक्शन से कोई तीन आपको क्या करना है, अटैम्प्ट करना है। देखो find the ratio which the x axis divided internally the line joining the points इतना एंड इतना, कई बार बताए हैं और आपको ये तो वी वी आई ही बताया गया है, एक्स एक्सिस पे ये दोनों पॉइंट किस रेशियो में डिवाइड होता है।
Three rotten apples are accidentally mix with the twelve good ones, आपको प्रोबेबिलिटी निकालना। So simple, three number circle और टेंजेंट दोनों मिला हुआ क्वेश्चन है, याद रखिएगा थ्री नंबर सर्कल टेंजेंट दोनों मिला हुआ क्वेश्चन है। यहाँ पे आपको फाइंड द वैल्यू, अगर कोई बच्चा ये बोल रहा है टेंजेंट पोर्शन में नहीं है तो वो साफ साफ देखो क्वेश्चन नंबर टू का थ्री, क्वेश्चन नंबर टू का जो थ्री है इसमें सर्कल के साथ में टेंजेंट भी मिला हुआ है। हालांकि इस सब क्वेश्चंस के बारे में दोबारा डिस्कस करेंगे, बस ये जनरल व्यू है एक तरह का, बहुत तेज़ी से, ताकि आप परेशान ना हो। आप देखना जब क्लास में इसको कराया जाएगा, स्पेशली लाइव क्लास में जब इसको कराया जाएगा तो ये चुटकियों में होने वाला क्वेश्चन है। फोर नंबर का क्वेश्चन आपका हाइट एंड डिस्टेंस से बिलोंग करता है, वेरी इजी, बहुत आसान है। फिर क्वेश्चन नंबर थ्री, ये सर्कल टेंजेंट अगेन ये मिला के पूछा गया है यहाँ पे, ये भी बहुत आसान है। थ्री का जो क्वेश्चन नंबर टू है ये आपके पास मेंसुरेशन का है, so simple. Question number three height and distance का है, सॉरी आइडेंटिटीज का है, ये भी बहुत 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 आसान है। क्वेश्चन नंबर जो फोर है ये स्टेटिस्टिक्स का है, ठीक है, ये भी क्या है, बहुत आसान है। मेरे ख्याल से इसमें से क्वेश्चन नंबर फोर अगर देखा जाए, सॉरी एक मिनट, क्वेश्चन नंबर अगर फोर देखा जाए तो ये क्वेश्चन आपको I think perpendicular drop from the point इतना इतना नहीं, ग्राफ का नहीं है ये, ये भी बहुत आसान है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर का थ्री मेंसुरेशन का क्वेश्चन है, ये आपको परेशान कर सकता है, अदरवाइज ये भी परेशान नहीं करेगा। क्वेश्चन नंबर फोर का फोर जो है ये भी बहुत आसान है। क्वेश्चन नंबर फाइव भी बहुत आसान है। इवनली अगर देखा जाए इस सेक्शन में जितने भी क्वेश्चन हैं कि जितने भी मतलब फाइव का वन टू और सिक्स जितने भी क्वेश्चन हैं, इनमें एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो आपसे नहीं बनेगा या जो आपको टफ लगेगा, एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है, इसलिए परेशान होने की जरूरत नहीं था, नहीं है। ये क्विक रिकेप है एक बार क्वेश्चन का बिल्कुल सा पैटर्न देखने का, ठीक है। इन सारे क्वेश्चंस में, इन सारे क्वेश्चंस में I promise, हम गारंटी के साथ ये बोल सकते हैं कि एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो आपसे नहीं बनेगा एग्जामिनेशन में। It means अगर टर्म टू की बात करें और ऐसा ही क्वेश्चन आपको मिल जाए तो चालीस में चालीस आपके पास मौजूद रहेंगे, इस बात को गारंटी के साथ में लिख लो। अगर आप मेरा पूरा क्लास करोगे, लगभग लगभग सारा क्लास आपको अटेंड करना है, साथ में क्या करना है, थोड़ा सा मेहनत और करना है, तो फोर्टी आउट ऑफ फोर्टी कहीं नहीं रहेगा, क्योंकि सारा पैटर्न सेम है। याद रखिए कॉन्सेप्ट कुछ कैलकुलेशन है और कुछ आपके स्टेप्स के मार्क्स होंगे, अदरवाइज नहीं, क्योंकि क्वेश्चंस का जो सैंपल है ये देख के तो यही लग रहा है कि समझ रहे हो, ठीक है, कोई बात नहीं, इन क्वेश्चंस को हम लोग क्लास में भी डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए all the best and have a good day. Radhe Radhe.